Hello everyone, welcome back to my channel तो आज की वीडियो है हमारी English spoken practice तो आज की वीडियो में हम जानें कि use of let and use of was का क्योंकि आज की वीडियो सभी वीडियो से काफी ज़्यादा difference होने वाली है so please वीडियो को इन तक बने रहेगा तो आईए वीडियो चलो हौकी खेलते हैं उन्हें अपने भविसी के बारे में सोचने दें English में आप बोलेंगी simply तरीके से let them think about their future चात्रों को जल्दी घर जाने दो let thy students go home early यानि की चात्रों को जल्दी घर जाने दें बढ़ते आगे अगला वाक्के हमारा सो बढ़ते आगे अगे हम देखेंगे वाज का استعمال use of वाज मैं त्यार था I was ready I was ready यानि की मैं त्यार था मैं बीमार था I was sick इल कभी इस्थेमाल आप कर सकते हैं I was sick मैं वफादार था I was faithful I was faithful मैं वफादार था मैं वेस्त था I was busy I was busy, यानि कि मैं वियस्त था, मुझे हसी आ रही थी इंग्लिश में आप बोलेंगे simple तरीके से I was laughing I was laughing, मैं आभारी था, I was grateful I was grateful, यानि कि मैं आभारी था, मैं आलसी था, I was lazy I was lazy, यानि कि मैं आलसी था, मैं भाग शाली था, I was lucky I was lucky, यानि कि मैं भाग शाली था, तो बढ़ते हैं आगे अगला वाक कि हमारा मैं खेल रहा था, I was playing, मैं खेल रहा था, मुझे भूख लग रही थी I was hungry, मुझे भूख लग रही थी, मैं उतसाहित था, I was excited मैं घबरा गया था, I was nervous, मैं घबरा गया था मैं कुशल था, I was skilled, मैं कुशल था, मैं डर गया था, आप बोलिंग इंग्लिश में I was scared, I was scared, यानि कि मैं डर गया था, मैं वहाँ था, I was there, I was there यानि कि मैं वहाँ था, मैं खुश था, I was happy, I was happy, मैं खुश था तो बढ़ते हैं आगे next sentence हमारा, मैं निराश हो गया था, आप बोलेंग इंग्लिश में I was disappointed, मैं निराश हो गया था, मैं थक गया था, I was tired, यानि कि मैं थक गया था, मैं प्यासा था, I was thirsty, यानि कि मैं प्यासा था, मैं आशावादी था, मैं आशावादी था, I was optimistic, यानि कि मैं आशावादी था, मैं गुसे में था, I was angry, मैं गुसे में था, मैं खा रहा था, I was eating, यानि कि मैं खा रहा था, मैं काम कर रहा था, I was working, यानि कि मैं काम कर रहा था, मैं बेरोजगार था, I was unemployed, I was unemployed, तो बढ़ते हैं आगे, अगला sentence है हमारा, मुझे बस अभी बाहर ही निकलना था, I was about to go out, मैं लक्षे तक पहुचने ही वाला था, I was about to reach the goal, मुझे काम मिलने वाला था, I was about to get the job, मुझे काम मिलने वाला था, तो ये थी आज की वीडियो, वीडियो कैसी लगी, I hope आपको वीडियो पसंद आई हो, अगर पसंद आई हो तो लाइक करिए, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा, आपको माइन में कोई भी टॉपिक चल दियोगी, तो कमेंट करके ज़रूर बताईएगा, तो आज की वीडियो आप एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ,